टाइगर शौफ और दिशापाटनी की नई फिल्म बागे टू इंडियन बॉक्स आफिस पर लगातार दमदार आकड़े दर्च कराती आ रही है लेकिन ऐसा नहीं है कि इस फिल्म को केवल इंडिया में ही पसंद किया जा रहा है फिल्म बागी टू इंटरनेशनल मारकेट्स पर भी अच्छी कमाई कर रही है भारत के बाहर 45 देशों में 625 स्क्रीन्स के साथ रिलीज हुई बागी टू ने ओवर्सेस बॉक्स ओफिस पर पहले विकेंट में 22 करोड 11 लाग का बिजनिस कर डाला है ट्रेड एक्सपर्ट अरणाधर्श ने अपने ट्वीट में बताया भारतिये एक्शन फिल्मों को लेकर एक समान्य सी सोच यह है कि इन्हें विदेशों में सुईकार नहीं किया जाता है लेकिन बागी टू ने इसे गलत साबित कर दिया है फिल्म ने अपने ओपनी वीकेंड में 3.4 मिलियन डॉलर का कारोबार किया है अगर आप सोच रहे हैं कि तरण आदर्श ने अपने ट्वीट में भारती एक्शन फिल्मों के बारे में ऐसा क्यों बोला है तो हम आपको बता दे कि हॉलिवड फिल्मों का एक्शन हमेशा से भारते फिल्मों से आगे रहा है इसलिए इंजेन एक्षिन फिल्मों को लेकर विदेशों में ऐसा सोचा जाता है हालांके बागी टू का एक्षिन इतना दमदार है कि विदेशों में भी इसे खूब पसंद किया जा रहा है वल अब देखने वाली बात तो ये होगी कि फिल्म आने वाले दिनों में बॉक्स आफिस पर कितना धमाल मचाती है आपको हमारी ये स्टोरी कैसे लगी हमें कमेंच करके ज़रूर बताएं झाल